Hello my dear students, welcome back to Anjeev Singh Academy. तो चलिए हम बात कर रहे हैं class seven chapter one integers के बारे में। तो ये जानते हैं कि इस चैप्टर अगला टॉपिक क्या है। Next topic is the subtraction of integers. तो यहाँ पे हम subtracting a number from the other than subtracting a number from the other than is same as the adding its add. तब किसी भी नंबर को अगर आप सब्ट्रैक्ट कर रहे हो तो ऐसा ही है कि आप उसमें उसके additive inverse को ऐड कर दो। अब ये समझिए, जैसे माइनस फोर्टीन माइनस एट है, इसका मतलब हो गया माइनस फोर्टीन, यहाँ पे इसने इसका माइनस। अब अगर मैं इंडिविजुअली एट को देखूँ तो एट का additive inverse क्या होगा, माइनस एट, क्योंकि मैंने इसको माइनस एट किया तो यहाँ पे आपको इसे प्लस साइन और कुछ इस तरीके से आपको इसे देगा तो ये माइनस ट्वेंटी। ऐसे भी पिछले वीडियो में हमने जब बताया था कि दो integers को जब हम ऐड कर रहे हो, सेम टाइप्स के integers, साइन सेम होते हैं, तो यहाँ पे हमने क्या देखा था कि नंबर या तो पॉजिटिव हो या नेगेटिव हो, हमें उसको क्या करना होता है, ऐड करना होता है। तो ये भी पॉजिटिव नंबर है, ये पॉजिटिव नंबर है, तो ऐड कर दिया। तो दोनों ही नेगेटिव नंबर है तो इसको हमने क्या किया, ऐड। कंसेप्ट्स को यहाँ पे ये है कि आप उसको additive inverse समझिए कि एट का आपने क्या करना है, additive inverse निकालना है। और अगर आप additive inverse भूल जाते हैं तो बेसिक फंडा याद रखिए कि अगर दोनों ही नंबर नेगेटिव है, ये भी नेगेटिव दिख रहा है, इसके पहले भी माइनस साइन है, इसके पहले माइनस साइन है, तो इसका आंसर माइनस आएगा। और अगर ये दोनों ही पॉजिटिव, जैसे इसके पहले कुछ नहीं लिखा हुआ है तो this is the positive number, the positive number, तो इसका भी क्या हो जाएगा, सिक्स। closure property क्या होता है, difference of two integers is always an integer. ये closure property कहता है, जैसे if a and b are two integers तो their difference is always an integer. Five minus seven करो माइनस टू आएगा, सेवन माइनस फाइव करो ये हमारा टू आएगा। तो ये चीज़ हमें ध्यान रखना है कि ये दोनों ही इंटीजर, माइनस टू भी इंटीजर है, टू भी क्या है हमारा इंटीजर। लेकिन commutative property की अगर हम बात कर ले तो यहाँ पे सब्ट्रैक्शंस के लिए ये अच्छा नहीं होता। क्यों नहीं होता है, यानी कि a minus b is never equal to the b minus a. जैसा कि आप देख सकते हैं सिक्स माइनस माइनस फाइव कर रहे हैं इलेवन आ जा रहा है, लेकिन minus five minus six minus eleven, तो that is the difference. अब यहाँ पे क्या हो गया, ये प्लस हो गया, six minus five minus minus ये प्लस हो जाता है तो इलेवन हो जाता है। Associative property is also not good for good for the subtraction of integers. क्यों? क्योंकि एसोसिएशन चेंज करने से रिजल्ट हमारा इक्वल नहीं है ना। तो four minus four minus nine minus two अगर हम कर रहे हैं तो माइनस फोर माइनस नाइन हमारा माइनस माइनस टू किया माइनस, जबकि अब माइनस नाइन, अब नाइन माइनस टू अगर हम कर रहे हैं, यहाँ नाइन हमारा positive number, nine minus two कर रहे हैं तो ये क्या निकल के आएगा, ये सेवन आएगा। यहाँ पे माइनस फोर माइनस सेवन हमारा क्या निकल के आ रहा है। अब देख सकते हो कि डिफरेंसेस यहाँ पे डिफरेंस है, आंसर सेम नहीं। आइडेंटिटी प्रॉपर्टी किसे कहते हैं कि when zero is subtracted from any integer the difference it's, but when integer is subtracted from zero the result is not equal. जैसे a minus zero करोगे तो ए होगा, बट जीरो माइनस ए जो है वो इक्वल टू ए नहीं, और जीरो माइनस।
है ना। तो इसलिए therefore no identity element for subtraction, subtraction के लिए कोई आइडेंटिटी एलिमेंट पास नहीं है। नेक्स्ट आते हैं इसके रैपिड चेक को सॉल्व करते हैं। रैपिड चेक को हमने वन पहले बता दिया था, रैपिड चेक करेंगे। State whether the following are the true or false. For any two integers a and b, a minus b is equal to b minus a minus b minus c not equal to a minus b minus c, ये ट्रू स्टेटमेंट है। Difference between two positive integer is always a positive integer. Difference between two positive integer यानी कि दो पॉजिटिव इंटीजर अगर हम डिफरेंस करें तो वो हमेशा एक पॉजिटिव इंटीजर होगा, ऐसा कहना मुश्किल है। सिक्स फोर आता है, लेकिन अगर टू माइनस सिक्स ये क्या आएगा, इसने हमसे पूछा पॉजिटिव इंटीजर। देखो अगर ये पूछा होता सिर्फ इंटीजर होगा तब तो पॉसिबल है, दोनों ही इंटीजर है, दोनों ही इंटीजर है। इसने कहा नहीं पॉजिटिव इंटीजर होना चाहिए, तो जो कि गलत है, फॉल्स। ए माइनस माइनस, तो अब अगर इसको सॉल्व करोगे ना तो ये माइनस माइनस प्लस में कन्वर्ट, तो a plus a equal to zero नहीं हो सकता है, ये टू ए हो जाता है। क्या हो जाता है, ये भी स्टेटमेंट ऑल्सो। मिलते हैं अगले वीडियो में जहाँ पे मैं एक्सरसाइज वन। तब तक अपना ख्याल रखिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो subscribe. Thank you, bye bye.